नमस्कार दोस्तों, मैं जो आज आपको बताने वाला हूँ वो है टाइल्स के अंदर जो epoxy भरते हैं वो कितनी epoxy कितना एरिया कवर करती है और epoxy किस तरीके से भरते हैं और उसको किस तरीके से मिक्स करते हैं, तो वो सब बातें आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बने रहिए वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, जैसे ही मान लो अब हम किसी भी कंपनी की epoxy यूज कर रहे हैं तो उसके अंदर तीन पार्ट होते हैं। वो तीनों पार्ट मैं आपको दिखाता हूँ। पैकिंग इसकी एक में आती है और इसमें अलग-अलग तीन पार्ट होते हैं, जैसे ए बी सी। तो पहले हम सबसे पहले तो उसके बारे में ही जान लेते हैं ए और बी और सी क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए ये अपने हमारे सामने पैकिंग यहाँ पे रखी हुई है, hash one A plus B plus C, तो यहाँ पे ये तीनों हो गए। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मान लीजिए पार्ट ए की बात करते हैं सबसे पहले, तो पार्ट ये ए अपने सामने यहाँ पे ये है, रेशन हो गया। और रेशन की अगर बात करें हम तो रेशन अगर आप पाँच किलो की पैकिंग ले रहे हैं तो उसके अंदर एक के जी आएगा। और अगर हार्डनर की अगर हम बात करें तो हार्डनर जैसे मान लीजिए आप अगर पाँच के जी की पैकिंग ले रहे हैं तो उसके अंदर 500 ग्राम आएगा, ये 500 ग्राम ही आएगा। और जो रेशन है वो एक के जी में आएगा। और अगर पार्ट सी की हम बात करें जो पाउडर है उसकी, तो वो आएगा तीन पॉइंट पाँच के जी और इसके अंदर पाउडर है। और आप जब भी जैसे मान लो किसी भी टाइल्स के ऊपर epoxy भरते हो तो उसके अंदर जैसे मान लो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपने उसके अंदर स्पेस कितना रखा है, स्पेसर कितने एम एम का लगाया है। अगर आपने अगर स्पेसर तीन एम एम या चार एम एम का लगाया है तो आपकी epoxy मिक्स में मान के चलो एक के जी epoxy से आप कम से कम भी पचास या साठ foot square foot tiles cover कर सकते हैं। और अभी मैं आपको एक बार epoxy तैयार करने का तरीका बता देता हूँ किस तरीके से इसको बनाना होता है। सबसे पहले हम रेशन लेंगे जो अपना पार्ट ए है। पार्ट ए लेने के बाद पार्ट बी, पार्ट ए और बी को अच्छे तरीके से मिलाएंगे। उसके बाद जो अपना पा-, पार्ट सी है, जो पाउडर है वो डालेंगे। अच्छा, इसमें एक और है तरीका कि जो भी पाउडर है वो आप अगर चाहें उतने कलर में ले सकते हैं, रेड में, ब्लू में, वाइट में, जैसे भी आपकी मर्जी है उस कलर में आपको ये मिल जाएगा। और अगर जब भी आप कहीं पे epoxy अगर कर रहे हैं तो उसके अंदर जैसे मान लो अपने ग्रुप हैं जो स्पेसर रखे हैं उसको अच्छे तरीके से साफ़ करना होता है। इसके अंदर धूल मिट्टी बिल्कुल भी नहीं जमी होनी चाहिए। हार्डनर और रेशन जो हैं इन दोनों का जॉइंटिंग है वो अच्छे से हो जाए इसीलिए, और इसको अच्छे तरीके से साफ़ करना होता है।
और आप टाइल्स चाहे दीवार पे लगा रहे हैं, चाहे छत पे लगा रहे हैं, चाहे वो flooring में लगा रहे हैं, epoxy टाइल के अंदर होनी चाहिए, स्पेसर लगा हुआ होना चाहिए, क्योंकि जब भी किसी टाइल के ऊपर कोई भी अगर चीज़ उस पर गिर गई और वो टूट गई तो उसको निकालने के लिए epoxy अगर चारों तरफ दी हुई है तो वो एक ही टाइल निकालनी होगी, आपको दूसरी टाइल को नहीं आपको तोड़ फोड़ करना है। और अगर आपने जॉइंट दोनों के मिला के बिल्कुल टच करके अगर आपने टाइल लगाई है तो उसमें दिक्कत होगी। जो एक टाइल टूटी है उसके अगर बाजू में जो टाइल है उसको अगर हम निकालेंगे तो वो साइड वाली टूट सकती है। और अगर टाइल्स के अंदर हम स्पेसर नहीं लगाते हैं तो उसको अगर दोनों को चाहे उतना मर्जी मिला के रख दो फिर भी उसके अंदर सीलन जाएगी, और सीलन अगर गई टाइल के अंदर तो वो अपनी छत है उसको भी डैमेज करती है। काफ़ी जगह क्या है कि जो दोनों टाइल्स के जॉइंट होते हैं उनको दोनों को मिलाकर लगाते हैं तो उसके अंदर वाइट सीमेंट भरते हैं। तो उसके बारे में आप भी अपने ठेकेदार या मिस्त्री को बता सकते हो कि इसके अंदर epoxy इस तरीके से भरनी होती है। आज के लिए इतना ही, आगे लेकर आऊँगा कुछ खास नई जानकारी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद, जय हिंद।